राम राम साथियों, FINAL YEAR परीक्षा को लेकर आपको पता है जो समस्या चल रही है उसके रिगार्डिंग कल SUPREME COURT में सुनवाई भी थी और उसके लिए कल हमने आपको वीडियो बना के अपडेट भी करवाया था। यहाँ पे जो SUPREME COURT के जवाब के साथ साथ यहाँ पे कुछ अन्य बातें भी हैं जो इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरी देखना भाई बिना स्किप किए हुए शुरू से लेके अंत तक। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो आपकी अपडेट है ये जागरण न्यूज़पेपर के अंदर छपी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं SUPREME COURT ने जो अंतिम वर्ष की परीक्षाएं हैं उनको कराने को लेकर UGC से जवाब मांगा है। यहाँ पे कहा गया है भाई इम्तिहान में जो अड़चन आ रही है यानी कि तीन दिन में याचिका पर जवाब तलब चाहिए और याचिकाकर्ता को प्रत्युत्तर में इकतीस से पहले दाखिल करने की हिदायत दी है। याचिकाकर्ताओं ने कोरोना महामारी की दुहाई देते हुए परीक्षाएं कराने के निर्देश को दी है चुनौती, यानी कि जो इकतीस याचिकाकर्ता है तो उनके रिगार्डिंग जो फैसला आना है अब वो तीस सितंबर को आना है। तो देखो SUPREME COURT ने क्या कहा है, विश्वविद्यालयों को और कॉलेजों को तीस सितंबर तक अंतिम वर्ष की परीक्षाएं कराने के आदेश को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर UGC से तीन दिन में जवाब मांगा है। कोर्ट मामले पर इकतीस जुलाई को फिर सुनवाई करेगा। न्यायमूर्ति अशोक भूषण, आर सुभाष रेड्डी और एम आर शाह की पीठ की याचिकाकर्ताओं ने आदेश दिया कि वे याचिका याचिका याचिकाओं को प्रति सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता और UGC के वकील को दें। इसके अलावा कोर्ट ने UGC को तीन दिन में याचिका का जवाब देने को कहा है। इसके साथ ही कोर्ट ने कहा है अगर याचिकाकर्ता कोई प्रत्युत्तर दाखिल करना चाहते हैं तो अगली सुनवाई इकतीस जुलाई से पहले दाखिल कर दें। SUPREME COURT में कई याचिकाएं दाखिल हैं जिसमें कॉलेजों और विश्वविद्यालयों को तीस सितंबर तक अंतिम वर्ष यानी कि FINAL YEAR की परीक्षाएं कराने को छह जुलाई के आदेश को चुनौती दी गई है। याचिका में कोरोना के अलावा बिहार व असम में बाढ़ के कारण छात्रों को होने वाली परेशानी का भी मुद्दा उठाया गया है। मामले में सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा है कि करीब तीन सौ नब्बे विश्वविद्यालय परीक्षाएं कराने की प्रक्रिया में हैं। उन्होंने कहा कि जारी दिशा निर्देशों के मुताबिक छात्र ऑनलाइन और ऑफलाइन किसी भी तरह की परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। कोर्ट ने उनसे कहा कि वे सभी याचिकाओं पर एक समग्र जवाब दाखिल करेंगे। इन याचिकाओं में एक याचिका महाराष्ट्र शिवसेना की युवा शाखा यानी कि युवा सेना ने भी दाखिल की है। इसमें कोरोना की महामारी को देखते हुए परीक्षाएं कराने को विरोध किया गया है। तो ये देखो आपको पूरी की पूरी अपडेट यहाँ पे है, क्योंकि कल आप लोगों को जो अपडेट मिली थी उसके अंदर थोड़ी कम अपडेट थी, आज आप लोगों को और भी अच्छे से अपडेट मिल गई है। अगर आप चाहते हो फ्यूचर में भी आपको हर तरह की अपडेट मिले, चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई और बेल आइकन को प्रेस कर लो। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a good day.